गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपका अपना YouTube channel study with ravi thakur पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीकली vocabulary के रिवीजन की। वीकली vocabulary से पहला हमारा वर्ड था डायकॉटमी। डायकॉटमी यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ था। डायकॉटमी का मतलब होता है चीज़ों के, चीज़ों में आपस में अंतर होना, चीज़ें एक दूसरे के उलट होना, विपरीत होना, डिफरेंसेस होना आपस में, उसे बोला गया था डायकॉटमी। अगला हमारा शब्द था सुपरफ्लुअस। सुपरफ्लुअस यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। सुपरफ्लुअस का मतलब होता है ऐसी कोई बात जो कि बिल्कुल ही अननेसेसरी हो, गैर ज़रूरी हो, फालतू हो, व्यर्थ हो, उसे बोला गया था सुपरफ्लुअस। अगला हमारा शब्द था फेसेट। फेसेट का मतलब होता है अपना पक्ष रखना, अपना पहलू रखना। किसी चीज़ का एक पहलू हम देख रहे हैं, कितने पहलू हैं किसी चीज़ के, उसकी कितनी साइड्स हैं। साइड्स मतलब किसी तरह का हम रुख देख रहे हैं, पक्ष पहलू किसी चीज़ का, उसे बोला गया है फेसेट। अगला हमारा शब्द था रिटोरिक। रिटोरिक का मतलब होता है बोलने या फिर लिखने के द्वारा लोगों को प्रभावित करने की कला, वाक चातुर्य या वाक पटुता, उसे बोला गया है रिटोरिक। अगला हमारा शब्द था डिस्क्रिमिनेशन। डिस्क्रिमिनेशन का मतलब होता है किसी बात को लेकर या किसी से किसी तरह का कोई भेदभाव रखना, पक्षपात करना, तरफदारी करना, उसे बोला गया है डिस्क्रिमिनेशन। अगला हमारा शब्द है इम्प्री-, इम्प्रीमेटर। इम्प्रीमेटर का मतलब होता है किसी को आधिकारिक आज्ञा देना, अनुमति देना किसी काम को करने के लिए, इजाजत देना, उसे बोला गया है इम्प्रीमेटर। अगला हमारा शब्द है ज्यूरिसप्रूडेंस। ज्यूरिसप्रूडेंस यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ है। ज्यूरिसप्रूडेंस का मतलब होता है हमारी जो न्याय व्यवस्था होती है, लॉ, लेजिस्लेशन, न्याय प्रणाली, न्यायशास्त्र, धर्मशास्त्र, उसे बोला जाता है ज्यूरिसप्रूडेंस। अगला हमारा शब्द था स्टेलर। स्टेलर का मतलब होता है किसी चीज़ की भव्यता को दिखाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। कोई चीज़ कितनी भव्य है, ग्रेट, उत्कृष्ट, शानदार, प्रसिद्ध, सुपीरियर कितनी है कोई चीज़, दैट इज कॉल्ड स्टेलर। अगला हमारा शब्द था कम्युनिक, कम्युनि-, कम्युनिके। कम्युनिके यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ था। कम्युनिके का मतलब होता है किसी तरह का कोई आधिकारिक सूचना, आधिकारिक वक्तव्य, स्टेटमेंट, कोई ऑफिशियली कोई स्टेटमेंट, मैसेज, उसे बोला गया था कम्युनिके। कम्युनिके। अगला हमारा शब्द है कॉर्नरस्टोन। यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ था। कॉर्नरस्टोन का मतलब होता था किसी बात की कोई मजबूत एक आधारशिला होना, कोई बात किस पे टिकी है, कितनी मजबूत उसका आधार है, जैसे मकान की नींव होती है, उस कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज हुआ था कॉर्नरस्टोन। अगला हमारा शब्द था क्वेस्ट। क्वेस्ट का मतलब होता है किसी चीज़ की हम खोज कर रहे हैं, खोजबीन कर रहे हैं, तलाश कर रहे हैं, सर्च कर रहे हैं किसी चीज़ के बारे में, दैट इज कॉल्ड क्वेस्ट। अगला हमारा शब्द था वी। वी का मतलब होता है किसी से किसी तरह का कंपटीशन करना, मुकाबला करना, प्रतिस्पर्धा करना, प्रतियोगिता करना, दैट इज कॉल्ड वी। अगला हमारा शब्द था कंटेंट। कंटेंट का मतलब मैंने दो तरीके से आपको बताया था। एक तो हम किसी बात के सही होने का दावा कर रहे हैं, या फिर किसी से बहस करना, मुकाबला करना किसी बात को लेकर, दैट इज कॉल्ड कंटेंट। अगला हमारा शब्द था एलाइड। एलाइड का मतलब होता है किसी चीज़ से बचना या छोड़ देना, किसी चीज़ को लीव करना, दैट इज कॉल्ड एलाइड।
एलाइड। अगला हमारा शब्द था कंजंक्शन। कंजंक्शन का मतलब होता है चीज़ों को एक सूत्र में पिरोना, मेल करना चीज़ों का आपस में, जोड़, संगम, उसे बोला गया था कंजंक्शन। अगला हमारा शब्द था ऑब्लिगेशन। ऑब्लिगेशन का मतलब होता है किसी काम को करने के लिए हम प्रतिबद्ध हैं, वचनबद्ध हैं, हमारा मॉरल मॉरल हमारी ड्यूटी बनती है किसी काम को करने के लिए, या फिर कानूनी तौर पे हम बाध्य हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी है हमारी, that is called obligation. अगला हमारा शब्द था डायकॉटमी, रिपीट हो चुका है वर्ड। एक चीज़ें, चीज़ों में एक दूसरे में डिफरेंसेस होना, एक दूसरे के विपरीत होना, चीज़ें आपस में मतभेद होना, that is called dichotomy. अगला हमारा शब्द था प्रोटैगनिस्ट। प्रोटैगनिस्ट यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ था। प्रोटैगनिस्ट का मतलब होता है किसी क्षेत्र में अग्रणी रहना, प्रमुख होना, नायक, जैसे हीरो होता है ना, जस्ट लाइक आप सम-, समझ सकते हैं प्रोटैगनिस्ट। अगला हमारा शब्द था बेडरॉक। बेडरॉक का मतलब होता है किसी भी चीज़ की एक सुदृढ़ आधारशिला या एक हम बोल सकते हैं बेस होना, फाउंडेशन होना मजबूत किसी चीज़ की, that is called bedrock. अगला हमारा शब्द था डिग्निटी। डिग्निटी का मतलब होता है हमारी जो मान मर्यादा होती है, प्रतिष्ठा, हमारा प्राइड, सेल्फ रिस्पेक्ट, उसे बोला जाता है डिग्निटी। अगला हमारा शब्द था ऑटोनॉमी। ऑटोनॉमी का मतलब होता है ऐसा, ऐसा कोई संगठन, ऐसा व्यक्ति, ऐसा देश जो कि स्वयं अपना शासन चलाता हो, जिस पे किसी भी प्रकार का कोई नियंत्रण ना हो, जो फ्री हो, इंडिपेंडेंस, लिबर्टी हो जिसे, that is called autonomy. अपना अगला हमारा शब्द है फिडेलिटी। फिडेलिटी यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ। फिडेलिटी का मतलब होता है किसी से वफादारी रखना, ईमानदारी रखना पूरी तरह से, फेथफुलनेस, लॉयल होना किसी के प्रति, that is called Fidelity. अगला हमारा शब्द था टेन्यूअस। टेन्यूअस का मतलब होता है, अ, हम किसी चीज़ को दिखा रहे हैं जो कि बहुत कमज़ोर है, वीक है, फ्रेजाइल है, या फिर अनिश्चित कोई स्थिति है जिसके बारे में कुछ ना कहा जाए, that is called टेन्यूअस। अगला हमारा शब्द था सोवरेंटी। सोवरेंटी का भी मतलब होता है, अ, अपने, अ, किसी भी, अ, कोई संगठन है, कोई राष्ट्र है, तो उसकी स्वयं अपना शासन चलाने की शक्ति, स्वतंत्रता, प्रभुता, संप्रभुता, that is called sovereignty. अगला हमारा शब्द था कॉन्स्क्रिप्शन। कॉन्स्क्रिप्शन का मतलब होता है अनिवार्य ऐसा देश जहाँ पे कि, अ, प्रत्येक घर से किसी ना किसी को एक फिक्स समय के लिए आर्मी में अपनी सेवाएँ देनी होती है, प्रत्येक सदस्य को, उसे बोला जाता है कॉन्स्क्रिप्शन। अनिवार्य सैनिक सेवा या सेना में अनिवार्य भर्ती, that is called conscription. अगला हमारा शब्द था अब्सर्ड। अब्सर्ड का मतलब होता है ऐसी कोई बात जो बिल्कुल से एकदम मूर्खतापूर्ण हो, यूजलेस हो, निरर्थक हो, बेतुकी हो, that is called absurd. अगला हमारा शब्द था कोअर्सिव। कोअर्सिव का मतलब होता है सख्ती के साथ पेश आना किसी के साथ, एकदम बिल्कुल इस तरह से व्यूज, इस तरह से बातें जो कि एकदम बिल्कुल, बिल्कुल डांटना, डपटना या फिर सख्ती के साथ पेश आना, उसे बोला गया था कोअर्सिव। अगला हमारा शब्द था कॉनोटेशन। कॉनोटेशन का मतलब होता है, अ, एक हम कोई बात बोल रहे हैं तो एक ही शब्द का, अ, कोई और अर्थ भी निकलना इनडायरेक्ट वे में, उसको बोला गया था कॉनोटेशन। अगला हमारा शब्द था रिलक्टेंस का मतलब होता है, अ, किसी काम के प्रति अपनी अनिच्छा दिखाना, हम, अ, हम आ, मतलब इंटरेस्टेड नहीं है किसी काम को करने में, अनविलिंगनेस दिखाना, उसे बोला गया था रिलक्टेंस। अगला हमारा शब्द था ऑफिसकेट। ऑफिसकेट का मतलब होता है जानबूझकर चीज़ों को समझने में मुश्किल बनाना, कठिनाई उत्पन्न करना, अस्पष्ट बनाना, उसे बोला गया था ऑफिसकेट। अगला हमारा शब्द था वनरेबल। वनरेबल का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो बहुत ज़्यादा संवेदनशील हो, नाजुक हो, बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो, जिसे ईजिली हर्ट किया जा सके फिजिकली या mentally, that is called vulnerable. अगला हमारा शब्द था सॉलिडेरिटी। सॉलिडेरिटी का मतलब होता है आपस में एक एकता रखना, एकजुटता रखना, सुसंगठन, यूनिटी रखना, that is called solidarity. अगला हमारा शब्द था अजाइलम। अजाइलम का मतलब होता है किसी दूसरे देश के व्यक्ति को अपने देश में आश्रय देना, पनाह देना, उसे बोला गया था अजाइलम। अगला हमारा शब्द था अनवारंटेड। अनवारंटेड का मतलब होता है ऐसी कोई बात जो बिल्कुल से मूर्खता भरी हो, बेबुनियाद हो, निराधार हो, अनुचित हो, असंगत हो, उसे बोला जाता है अनवारंटेड। अगला हमारा शब्द था एंटागोनिस्ट। एंटागोनिस्ट का मतलब होता है किसी चीज़ के एक मतलब एकदम प्रतिद्वंदी होना, कंपिटिटर होना, विरोधी होना एक दूसरे के, ओपोनेंट, उसे बोला गया था एंटागोनिस्ट। अगला हमारा शब्द था नेटिव। नेटिव का मतलब होता है किसी भी देश का कोई मूल निवासी, उसका स्थायी निवासी किसी जगह का, किसी भी देश का मूल निवासी, वहाँ का देशी स्वदेशी, उस व्यक्ति को बोला जाता है नेटिव, वहाँ का जो मूल नागरिक होता है। अगला हमारा शब्द है प्रोजनी। प्रोजनी का मतलब होता है वंशज, आगे जैसे वंश चलता है, पहले दादा फिर फादर फिर आगे उसके बच्चे, फैमिली हम बोल सकते हैं, पूरा वंश, वंशज या संतान, that is called progeny. अगला हमारा शब्द था हैबिटेट। हैबिटेट का मतलब होता है किसी भी जगह के वहाँ का जो नेचुरल क्लाइमेट है, वहाँ जो पशु पक्षी या पेड़ पौधे होते हैं, वहाँ के प्राकृतिक आवास में वो जब रहते हैं तो उस प्राकृतिक, उनके प्राकृतिक आवास को बोला जाता है हैबिटेट। जिस प्राकृतिक आवास में पेड़ पौधे वो, वो पशु पक्षी रहते हैं। अगला हमारा शब्द है हेट्रेड। हेट्रेड का मतलब होता है घृणा भरी भावनाएं होना किसके प्रति, द्वेष, द्वेषपूर्ण भावना रखना, हेट करना किसी को, that is called hatred. अगला हमारा शब्द था सस्टेनेंस। सस्टेनेंस का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ें जो कि निर्वाह के लिए, हमारे जीवन यापन के लिए आवश्यक हमारा जो आहार होता है, हमारा जो फूड होता है, जो जीवन यापन के लिए ज़रूरी है, संपोषण, उस संपोषण के लिए जो आवश्यक आहार है, that is called sustenance. अगला हमारा शब्द है कूप। कूप का मतलब होता है किसी भी देश का एकदम से सरकार गिर जाना या फिर वहाँ की आर्मी के द्वारा शासन अपने हाथ में लेना, तख्ता पलट करना सरकार का, उसे बोला जाता है कूप। अगला हमारा शब्द है माइट। माइट का मतलब होता है, एक माइट का सिंपल सा मतलब होता है किसी भी चीज़ का दलदल में फंसना, या फिर हम इस तरह से समझ सकते हैं विपरीत परिस्थितियों से घिरे रहना, बहुत मुश्किलों का सामना करना, उसमें मुश्किलों मुश्किलों बहुत प्रॉब्लम्स में फंसे हुए होना, उसे बोला जाता है मायर्ड। अगला हमारा शब्द था लैंडलॉक्ड। लैंडलॉक्ड का मतलब होता है लगभग ऐसी जगह जगह जो पूरी तरह से ज़मीन से घिरी हुई हो, कंप्लीटली सराउंडेड बाय लैंड, उसे बोला जाता है लैंडलॉक्ड। अगला हमारा शब्द था म्यूटनी। म्यूटनी का मतलब होता है आ, सरकार के खिलाफ या अथॉरिटी के खिलाफ विद्रोह करना, बगावत करना, दंगा करना किसी तरह का, that is called mutiny.
अगला हमारा शब्द था फेडअप। फेडअप का मतलब होता है हम किसी चीज़ से बोर हो चुके हैं, ऊब चुके हैं, परेशान हो चुके हैं, तंग आ चुके हैं, that is called fed up. अगला हमारा शब्द था पिलग्रिम। पिलग्रिम का मतलब होता है किसी एक पवित्र स्थान पर जाने वाले लोगों का जत्था, जिसे तीर्थ यात्री बोला जाता है, उसे बोला जाएगा english में पिलग्रिम। अगला हमारा शब्द था कम्बरसम। कम्बरसम का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो कि बहुत ही ज़्यादा दुष्कर हो, जटिल हो या बहुत ज़्यादा भारी भरकम होना, that is called cumbersome. अगला हमारा शब्द था श्राइन। श्राइन का मतलब होता है पवित्र जगह, जब मंदिर भी हो सकता है, कोई तीर्थ स्थान है, मंदिर है, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, that is called shrine. अगला हमारा शब्द था सर्क्यूटस। सर्क्यूटस का मतलब होता है लंबा एवं घुमावदार कोई रास्ता, इस तरह से कोई सड़क, उसे बोला गया था सर्क्यूटस। अगला हमारा शब्द था फ्रॉड। फ्रॉड का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो कि हमें बिल्कुल से चिंता में डाल दे, परेशान में, परेशानी हम परेशान हम हो जाएं उस चीज़ से, या अरुचिकर बातों से परिपूर्ण होना, that is called fraud. अगला माफ़ कीजिएगा, अगला हमारा शब्द है मॉडिकम। मॉडिकम का मतलब होता है हमें जो चीज़ें सुखद लगती हैं उसकी बहुत कम मात्रा होना, थोड़ी मात्रा में वो चीज़ें होना जो हमें आरामदायक लगे, हमें जो अच्छी लगे, उनका कम मात्रा में होना, उसे बोला जाता है मॉडिकम। अगला हमारा शब्द है एम्बार्क। एम्बार्क का मतलब होता है किसी भी काम को प्रारंभ करना या फिर जहाज़ पर चढ़ना, किसी भी कठिन कार्य को प्रारंभ करना या फिर जहाज़ पर चढ़ना, दोनों कंटेक्स्ट में आप याद रख लीजिएगा, that is called embark. अगला हमारा शब्द था रिफ्लेक्स। रिफ्लेक्स का मतलब होता है अचानक से ही कोई हरकत होना या फिर ऑटोमेटिक कोई, आ, मैंने आपको इस तरह से एग्जांपल देखिए बताया था, इस बच्चे के ऊपर, ये इस पे आप देख सकते हैं, यदि इसके नी पे ये डॉक्टर इस तरह से हिट करता है तो उसकी टांग एकदम से रिफ्लेक्स हो जाएगी, ऊपर एकदम से आ जाएगी, तो अचानक ही एक क्रिया होना ऑटोमेटिक तरीके से, that is called reflex. अगला हमारा शब्द था रेट्रोएक्टिव। रेट्रोएक्टिव का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ें, ऐसे कोई कानून या नियम जो पहले से ही लागू हो, पूर्व प्रभावी होना, पिछली तारीख से लागू, that is called retroactive. अगला हमारा शब्द था वर्डिक्ट। वर्डिक्ट का मतलब होता है कोर्ट के, कोर्ट की जो ज्यूरी होती है उसके द्वारा दिया सुनाया गया कोई फैसला, या हम बोल सकते हैं बहुत सोच विचार विमर्श करने के बाद दिया गया कोई decision, that is called verdict. अगला हमारा शब्द था कल्मिनेटिंग। कल्मिनेटिंग का मतलब होता है किसी भी चीज़ का उसके अंतिम पड़ाव पर पहुंचना, अंतिम परिणाम तक पहुंचना, चरम सीमा तक पहुंचना किसी चीज़ का, that is called culminating. अगला हमारा शब्द था आर्बिट्रेशन। आर्बिट्रेशन का मतलब होता है कि इन्हीं दो ग्रुप्स के बीच किसी तरह की कोई लड़ाई है तो उनमें मध्यस्थता करना, पंच फैसला या कोई निर्णय सुनाना, that is called arbitration. अगला हमारा शब्द था डेथरिंग। डेथरिंग का मतलब होता है हम किसी तरह की दुविधा में हैं, हम किसी तरह का कोई डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, हिचकिचाना, उलझन में होना, that is called डेथरिंग। अगला हमारा शब्द था ऑफिस्केशन। ऑफिस्केशन का मतलब होता है जानबूझ जानबूझकर चीज़ों को कॉम्प्लिकेटेड बनाना, समस्या कठिनाई पैदा करना जिससे वो अस्पष्टता हो, समझने में दिक्कत आए, that is called ऑफिस्केशन। अगला हमारा शब्द था इंडेमनीफाई। इंडेमनीफाई का मतलब होता है किसी को किसी तरह की कोई हानि अगर होती है तो उसकी क्षतिपूर्ति, उसकी हानि की पूर्ति करने की गारंटी देना, क्षतिपूर्ति करना, जैसे इंश्योरेंस कंपनीज करती हैं, that is called indemnify.
अगला हमारा शब्द था ब्रवाडो। ब्रवाडो का मतलब होता है अकड़पन दिखाना, मतलब अपने ही प्रेज करते रहना कि मैं ही सब कुछ हूँ, बड़ी बड़ी डींगे हाँकना, उसे बोला जाता है ब्रवाडो। अगला हमारा शब्द था ऑब्स्टिनेसी। ऑब्स्टिनेसी का मतलब होता है अपनी ही बात पर, अपने ही सोच पर, अपने ही डिसीजन पर अड़े रहना, हठी होना, जिद्दी होना, कट्टरवादी होना, that is called obstinacy. अगला हमारा शब्द था अबंडन। अबंडन का मतलब होता है किसी चीज़ को छोड़ देना, परित्यक्त करना, त्यागना किसी को, that is called abandon. अगला हमारा शब्द था फिकलनेस। फिकलनेस का मतलब होता है चीज़, ऐसी चीज़ जिसमें कि बिल्कुल से अस्थिरता हो, चंचलता होना, एकदम वॉलेटिलिटी हो जिसमें, instability, that is called fickleness. अगला हमारा शब्द था बोल्स्टर। बोल्स्टर का मतलब होता है किसी भी चीज़ को हम समर्थन कर रहे हैं, किसी को हेल्प कर रहे हैं, बढ़ावा दे रहे हैं, प्रोत्साहित कर रहे हैं, that is called bolster. अगला हमारा शब्द था सीवियर। सीवियर का मतलब होता है ऐसी कोई स्थिति जो कि बेहद हमें कष्ट पहुंचाने वाली हो, बहुत ज़्यादा गंभीर हो, कठोर होना, harsh, serious, severe, that is called severe. अगला हमारा शब्द था अपसर्ज। अपसर्ज का मतलब होता है किसी भी चीज़ में बड़ी तेज़ी के साथ वृद्धि होना, that is called upsurge. अगला हमारा शब्द था इंडिस्क्रिमिनेट का मतलब होता है बिना सोचे समझे कोई हम काम कर रहे हैं विवेकहीन तरीके से, लापरवाही से, that is called indiscriminate. अगला हमारा शब्द था मॉर्टेलिटी। मॉर्टेलिटी का मतलब होता है किसी भी जगह पर मरने वालों की संख्या, मृत्यु दर, that is called mortality. अगला हमारा शब्द था नॉन चलेंस। नॉन चलेंस का मतलब होता है लापरवाही बरतना, उदासीनता दिखाना किसी काम को करने में, आप पूरी तरह से लापरवाह हो जाना, that is called nonchalance. अगला हमारा शब्द है अनइक्विवोकल। अनइक्विवोकल का मतलब होता है सुस्पष्ट, जो ऐसी कोई बात या जिस ऐसी कोई स्थिति जिसे हम क्लियरली तरीके से समझ सके, जिसे समझने में किसी भी तरह की कोई दिक्कत या परेशानी ना आए, सुस्पष्ट ढंग से होना, that is called unequivocal. अगला हमारा शब्द था रिलक्टेंस, रिपीट हो चुका है। रिलक्टेंस का मतलब होता है किसी भी काम को करने के लिए अनविलिंगनेस दिखाना, that is called reluctance. अगला हमारा शब्द था डिसरप्शन। डिसरप्शन का मतलब होता है किसी भी काम में किसी तरह का कोई व्यवधान उत्पन्न करना, रुकावट उत्पन्न करना, अवरोध पैदा करना, that is called disturb, disruption या कोई व्यवधान होना, that is called disruption. अगला हमारा शब्द है कन्फाइन। कन्फाइन का मतलब होता है बहुत छोटी सी जगह जो चारों तरफ से एकदम कन्फाइंड जो स्पेस होता है, that is called confine. अगला हमारा शब्द है डाइल्यूट। डाइल्यूट का मतलब होता है किसी भी चीज़ को अशक्त करना, उसमें कुछ मिलाकर कमज़ोर करना या पतला करना, that is called dilute. अगला हमारा शब्द था ऑर्डिनेंस। ऑर्डिनेंस का मतलब होता है किसी तरह का कोई अधिनियम, कानून, लॉ, ऑर्डर, रेगुलेशन, उसे बोला गया है ऑर्डिनेंस। अगला हमारा शब्द था सब सबस्टेंशिएटेड। सबस्टेंशिएटेड का मतलब होता है किसी भी चीज़ को हम सबूत के द्वारा सिद्ध कर रहे हैं, प्रमाणित कर रहे हैं, वेरीफाई कर रहे हैं, सबूत के साथ, एविडेंस के साथ सही साबित करना, that is called substantiated. अगला हमारा शब्द है स्ट्रिंजेंट। स्ट्रिंजेंट का मतलब होता है ऐसे कानून या नियम जो कि सख्ती के साथ लागू किए जाए, बहुत स्ट्रिक्ट हो, हार्ड हो, उसे बोला जाता है स्ट्रिंजेंट। अगला हमारा शब्द था प्रमलगेट।
प्रमलगेट का मतलब होता है किसी भी तरह का कोई लॉ है, कानून या कोई नियम है तो उसका औपचारिक तौर पर उसकी घोषणा करना, उसको लागू करना, दैट इज कॉल्ड प्रमलगेट। अगला हमारा शब्द था एडवर्स। एडवर्स का मतलब होता है किसी भी चीज़ का उल्टा असर होना, विपरीत प्रभाव होना, दैट इज कॉल्ड एडवर्स। अगला हमारा शब्द था नेपोटिज्म। नेपोटिज्म का मतलब होता है अपने ही परिवारजनों को फायदा पहुंचाना, कुनबा परस्ती या भाई भतीजावाद, उसे बोला जाता है नेपोटिज्म। अगला हमारा शब्द है क्यूरियस। क्यूरियस का मतलब होता है किसी भी चीज़ को जानने के लिए जिज्ञासु होना, उत्सुक होना, या फिर ऐसी कोई चीज़ जो कि बहुत ही ज़्यादा अजीबोगरीब हो, विचित्र हो, निराली हो, दैट इज़ कॉल्ड क्यूरियस। अगला हमारा शब्द था एनविसेज्ड। एनविसेज्ड का मतलब होता है भविष्य में क्या घटना होने वाली है, भविष्य में संभावित स्थिति के बारे में कल्पना करना, सोचना, दैट इज कॉल्ड एनविसेज्ड। अगला हमारा शब्द था कन्विक्शन। कन्विक्शन का मतलब होता है किसी पे किसी तरह का कोई अपराध लगा है तो उसके अपराध की दोष सिद्धि हो जाना, वो अपराध उस पर साबित हो जाना, या हम बोल सकते हैं किसी बात के लिए पक्का विश्वास होना, दैट इज कॉल्ड कन्विक्शन। अगला हमारा शब्द था एपेक्स। एपेक्स का मतलब होता है किसी भी चीज़ का उसके शीर्ष बिंदु पर होना, शिखर पर होना या बहुत महत्वपूर्ण कोई बात होना। यहाँ बात हुई थी सुप्रीम कोर्ट की, जो कि जुडिशरी में हाईएस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, उसे बोला गया था apex court, that is called apex. अगला हमारा शब्द था चैरी। चैरी का मतलब होता है किसी भी काम को करते समय पूरी तरह से सावधानी रखना, एहतियात रखना, उसे बोला गया था चैरी। अगला हमारा शब्द था पॉल्ट्री। पॉल्ट्री का मतलब होता है न के बराबर होना, ऐसी कोई चीज़ जिसकी हमें आवश्यकता है और वो बिल्कुल, अ, दो बहुत कम मात्रा में हो, नगण्य मात्रा में, तुच्छ होना, उसे बोला गया है पॉल्ट्री। अगला हमारा शब्द था सैंक्शन। सैंक्शन का मतलब होता है यदि कोई भी देश किसी तरह के अंतर्राष्ट्रीय नियम या कानून के उल्लंघन करता है, उनकी पालना ना करे, तो उस देश पर कई तरह के प्रतिबंध लगा दिया जाना, कोई फाइनेंशियल भी हो सकते हैं, दूसरे कई प्रतिबंध लगा दिया जाना उस देश पर, दैट इज कॉल्ड सैंक्शंस। अगला हमारा शब्द था टेन्यूअस, रिपीट हो चुका है। टेन्यूअस का मतलब होता है ऐसी कोई स्थिति जो बेहद ही अनिश्चित हो, बहुत ही ज़्यादा फ्रजाइल होना, कमज़ोर होना, दैट इज कॉल्ड टेन्यूअस। अगला हमारा शब्द था निम्बल। निम्बल का मतलब होता है बहुत ही चुस्त होना, तेज तर्रार, बहुत फुर्तीला होना, दैट इज कॉल्ड निम्बल। अगला हमारा शब्द था डिफेक्शन। डिफेक्शन का मतलब होता है एक राजनीतिक पार्टी को छोड़कर किसी दूसरी राजनीतिक पार्टी में मिल जाना, विद्रोह करना, किसी तरह का उल्लंघन करना, दल बदल करना, विश्वासघात करना, दैट इज कॉल्ड डिफेक्शन। अगला हमारा शब्द था अनड्यू। अनड्यू का मतलब होता है ऐसी कोई बात जो बिल्कुल गैर ज़रूरी हो, अनुचित हो, अनावश्यक हो, दैट इज कॉल्ड अनड्यू। अगला हमारा शब्द था कंटेंशन। कंटेंशन का मतलब होता है किसी बात को लेकर आर्गुमेंट करना, विवाद करना, झगड़ा करना, उसे बोला गया था कंटेंशन। अगला हमारा शब्द था एनेक्टमेंट। एनेक्टमेंट होता है किसी तरह का कोई कानून, अधिनियम, लॉ, विधान, ऑर्डिनेंस, लेजिस्लेशन, उसको बोला जाता है एनेक्टमेंट। अगला हमारा शब्द था ऑटोनॉमी। ऑटोनॉमी का मतलब होता है ऐसा कोई देश, ऐसा कोई संगठन जो कि स्वयं अपना शासन करे, स्वचालित हो, जिस पे किसी भी तरह का कोई कंट्रोल ना हो, अपने वो डिसीजंस, सारे जो निर्णय हैं वो स्वयं ले, उसको बोला गया था ऑटोनॉमी। तो ये लास्ट वर्ड था वीकली vocabulary के रिवीजन का। I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, आपने वीडियो से कुछ सीखा होगा। फटाफट से हमने रिवाइज करने की कोशिश की है चीज़ों को। इस, अ, वीडियो में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए बने रहिए चैनल पर। Thank you, thanks for watching.